The accounting class की और भी VIDEOS देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए।
देखिए, Matching Principle को ही Expense Recognition Principle भी कहा जाता है। एक बात तो ये समझ लीजिए आप, एक्सपेंस रिकग्निशन तो थोड़ा सा काम आपका आसान हो जाएगा, क्योंकि जब इसमें आप रिकग्निशन की बात आ रही है तो वो डाउट आपका थोड़ा दूर हो जाएगा, क्योंकि ये एक्सपेंस को रिकग्नाइज करना है। देखिए, अकाउंटिंग जो बनती है उसके दो बेस होते हैं, एक होता है कैश बेसिस और एक होता है एक्रूअल बेसिस। जो सिस्टमेटिक तरीके से हम अकाउंट्स बनाते हैं वो एक्रूअल बेसिस पर होता है। एक्रूअल बेसिस के अंदर दो रिकग्निशन होते हैं, एक होता है रेवेन्यू रिकग्निशन और एक होता है एक्सपेंस रिकग्निशन। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि एक्सपेंस रिकग्निशन जो है वो Matching Principle होता है, तो हमें इसके ऊपर ध्यान देना है एक्सपेंस रिकग्निशन के ऊपर। हालांकि एक्सपेंस रिकग्निशन और रेवेन्यू रिकग्निशन ये दोनों मिलकर के ही एक्रूअल बेसिस बनता है। एक्सपेंस रिकग्निशन में देखते हैं क्या होता है। Expenses incurred in an accounting period should match with the revenues of the period. देखिए, इसीलिए इसका नाम Matching Principle है। क्या मैच करना है? किसी एक अकाउंटिंग पीरियड के रेवेन्यू के साथ उसका एक्सपेंस मैच होना चाहिए। जिस पीरियड का रेवेन्यू हो उसी पीरियड का उसका एक्सपेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि रेवेन्यू जो आप जनरेट कर रहे हैं वो मान लेते हैं 2019 का है और एक्सपेंस जो आपने किया है वो एक्सपेंस आगे 2 या 4 साल आगे का किया है, तो क्या पूरा एक्सपेंस आप उस रेवेन्यू के साथ मैच कर पाएंगे उस पीरियड में? नहीं कर पाएंगे, क्योंकि रेवेन्यू जो आप जनरेट कर रहे हैं वो एक साल में कर रहे हैं, वो एक साल का है, और जो एक्सपेंस आपने किया है वो आगे के 4 साल का किया है। तो 4 साल का एक्सपेंस एक साल के रेवेन्यू के साथ मैच होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। ये तो लॉजिकल भी बात है। एक्सपेंस का जो पर्पज़ होता है, एक्सपेंस का पर्पज़ ही होता है रेवेन्यू जनरेट करना, यानी आप खर्च ही इसलिए करते हैं बिजनेस में कि उसकी मदद से आपको रेवेन्यू आएगी। ठीक है, अब जब ये रेवेन्यू जनरेट करने के लिए आप एक्सपेंस करते हैं तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि वो जो एक्सपेंस है जिसको हम डिडक्ट करेंगे अपने रेवेन्यू में से ताकि प्रॉफिट निकाला जाए, ताकि इनकम निकाला जाए, वो उसी साल का होना चाहिए, उसी अकाउंटिंग पीरियड का होना चाहिए। यहाँ पे साल का मतलब अकाउंटिंग पीरियड से। आप जब अकाउंट बनाते हैं तो एक अकाउंटिंग पीरियड लेते हैं। आपको पता होगा कि जब आप Accounting Principle पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पर एक कॉन्सेप्ट होगा, अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट या पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट। उसका मतलब ये होता है कि कोई भी जो अकाउंट बनाया जाएगा उसके लिए एक पीरियड आपको लेना पड़ता है। वो पीरियड आमतौर से एक साल होता है।
वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक का होता है। कभी-कभी एक जनवरी से इकतीस दिसंबर भी लिया जा सकता है, लेकिन इंडिया में फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से इकतीस मार्च यानी first April to thirty first March को ही कंसिडर किया जाता है। अब एक्सप्लेनेशन यहाँ पे देख लीजिए। While ascertaining the profit or loss of an accounting year, we should not take the cost of all goods produced or purchased, but consider only the cost of goods that have been sold during the year. अब देखिए, हम लोग ये काम करते ही हैं, आपको ये बात पता है कि आप रेवेन्यू में से क्या माइनस करते हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ध्यान रखिएगा, cost of goods produce minus नहीं करते हैं आप, क्योंकि रेवेन्यू में से अगर आप कॉस्ट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस करेंगे तो एक्सपेंस रिकग्निशन वाला कॉन्सेप्ट फेल हो जाएगा। एक्सपेंस रिकग्निशन फिर यहाँ पे अप्लाई नहीं हो पाएगा। आप एक्सपेंस रिकग्निशन के ही कॉन्सेप्ट की वजह से सिर्फ वो कॉस्ट माइनस करते हैं जो कॉस्ट रेवेन्यू को जनरेट करने में हेल्प करती है, इसीलिए उस कॉस्ट को कहते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, यही कॉस्ट इस रेवेन्यू को जनरेट करने में मदद कर रही है। इसका मतलब कि ये जो कॉस्ट है या जो एक्सपेंस है, ये इस रेवेन्यू से मैच कर रहा है। जिस तरीके से रेवेन्यू रिकग्निशन एक प्रिंसिपल होता है, रेवेन्यू रिकग्निशन के बारे में भी आपको मैं यहाँ थोड़ा सा बता दूं ताकि उसको आसानी होगी आपको एक्सपेंस रिकग्निशन को समझने में। रेवेन्यू रिकग्निशन में क्या होता है कि revenue is recognised when sale is complete और services is rendered irrespective of the receipt of cash. Revenue आप तब रिकॉग्नाइज करते हैं जब आप सेल कर चुके होते हैं या आप गुड्स को डिलीवर कर चुके होते हैं या आप सर्विस प्रोवाइड कर चुके होते हैं। जब आपने सेल कर दी, जब आपने गुड्स डिलीवर कर दिया, जब आपने सर्विस प्रोवाइड कर दी, तो उसी वक्त आपका रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। कैश आपको भले ही बाद में मिलेगा, कैश के मिलने या ना मिलने से आपका रेवेन्यू तय नहीं होता है, बल्कि रेवेन्यू इस बात से तय होगा, रेवेन्यू इस बात से रिकॉग्नाइज होगा कि आपने अपना काम पूरा कर दिया कि नहीं कर दिया, यानी आपने सेल कर दी कि नहीं कर दी, आपने गुड्स को डिलीवर कर दिया कि नहीं कर दिया, आपने सर्विस प्रोवाइड किया कि नहीं किया। तो अगर आपने अपनी तरफ से ये काम कर दिया है तो उसी वक्त रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा आपका। ये है रेवेन्यू रिकग्निशन। अब इसी तरीके से एक्सपेंस रिकग्निशन भी होता है, इसको आप समझ लीजिए। An expense is recognized when an asset or service has been used to generate revenue irrespective of the payment of cash. तो एक्सपेंस रिकग्निशन का मतलब ये नहीं है कि आप पेमेंट करेंगे तभी एक्सपेंस रिकग्नाइज होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। एक्सपेंस रिकग्निशन का मतलब ये होता है कि आपने वो चीज़ इस्तेमाल कर ली, आपने वो सर्विस ले ली या आपने वो एसेट्स इस्तेमाल कर लिया है, भले ही उसका पेमेंट अभी आपने नहीं किया है, तो पेमेंट ऑफ कैश से उसका कोई लेना देना नहीं है। पेमेंट ऑफ कैश आप आज करें चाहे कल करें, यानी आप नेक्स्ट ईयर करें, लेकिन अगर आपने कोई एसेट्स या कोई सर्विस अवेल कर ली है, उसको इस्तेमाल कर लिया है, तो इसका मतलब कि आपने एक्सपेंस को कर लिया है, एक्सपेंस हो गया है और वो एक्सपेंस उस साल का है अगर, तो उसे रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए। एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं।
Expenses such as salaries, rent, insurance premium are recognized on the basis of period to which they belong and not when they are paid. तो जैसे कई सारे एक्सपेंसेस हैं, सैलरीज, रेंट, इंश्योरेंस प्रीमियम, ये तमाम तरह के एक्सपेंसेस ये रिकॉग्नाइज हो जाते हैं उसी पीरियड में जिस पीरियड से बिलोंग करते हैं, न कि उस पीरियड से जबकि ये पे किए जाएंगे। मान लीजिए आपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देनी है, हर महीने आप सैलरी देते हैं, आप अकाउंटिंग पीरियड आपने लिया है थर्टी फर्स्ट मार्च, तो जिस साल का अकाउंटिंग पीरियड है, जिस साल आप बना रहे हैं फाइनल अकाउंट, लास्ट के महीने की, मान लेते हैं मार्च के महीने की सैलरी अभी आपने पे नहीं की है, लेकिन आपने अपने एम्प्लॉयज़ की सेल सर्विस ले लिया है, आपके ऑफिस में एम्प्लॉई काम किया, उसने अभी सैलरी नहीं ली है, यानी आपने सैलरी उसको पे नहीं की है, लेकिन आप उसकी सर्विस तो उठा चुके हैं, आप उससे फ़ायदा तो उठा चुके हैं। तो इसका मतलब कि आपने जो सर्विस उससे ले ली है, भले ही आपने सैलरी उसकी नहीं पे की है, तो क्या हुआ, आपके लिए वो सैलरी एक्सपेंस होगी, मानी जाएगी एक्सपेंस। उसी तरीके से रेंट है, रेंट बिल्डिंग का अगर आपने पे नहीं किया है लेकिन वो उसी अकाउंटिंग पीरियड का था, तो आप उसे रेंट मानेंगे, एक्सपेंस के तौर पर दिखाएंगे। इंश्योरेंस प्रीमियम में भी वही है कि वो अमाउंट जो आपके अकाउंटिंग पीरियड से बिलोंग करता होगा उसको एक्सपेंस मानेंगे और एक्सपेंस रिकग्निशन करके ही एक्सपेंस में उसको दिखा देंगे आप। इंश्योरेंस प्रीमियम का एक एग्जांपल हम यहाँ पर ले लेते हैं समझाने के लिए। Accounting period of Alexander Limited is from first April 2019 to thirty first March two thousand twenty. एक कंपनी है अलेक्जेंडर लिमिटेड जिसका अकाउंटिंग पीरियड हमने ले रखा है एक अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2020, ये एक साल का पीरियड है। एक एक्सपेंस है जो इंश्योरेंस प्रीमियम के नाम से है। An annual insurance premium of rupees twelve thousand was paid on August first twenty nineteen. एक अगस्त 2019 को एक इंश्योरेंस प्रीमियम पे की गई है जो बारह हज़ार रुपये की थी और वो एनुअल थी, यानी पूरे साल की थी। तो अब आप ये समझ लीजिए कि ये जो बारह हज़ार रुपये पूरे एक साल का है, इसका मतलब अगर आप इसको डिवाइड करेंगे मंथली तो ये एक एक हज़ार रुपये एक महीने की इंश्योरेंस प्रीमियम बनी। अब पूछा जा रहा है सवाल में है कि कौन सा अमाउंट आप रिकॉग्नाइज करेंगे उस साल के अकाउंटिंग पीरियड में। वो अकाउंटिंग पीरियड जो आपका 31 मार्च 2020 को एंड हो रहा है, उस साल के अकाउंटिंग पीरियड में कौन सा अमाउंट इंश्योरेंस प्रीमियम का आप रिकॉग्नाइज करेंगे, ये सवाल है। तो अब यहाँ पे देख लीजिए, मैंने एक टेबल बना रखा है। एक अप्रैल 2019 से तो पीरियड शुरू हो रहा है आपका अकाउंटिंग, मैंने देख लीजिए, तो अप्रैल 19, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, यहाँ तक तो आपका हो गया अकाउंटिंग पीरियड जिसका आपको अकाउंट बनाना है। ठीक, अब यहाँ पे देखिए जो जो उसने इंश्योरेंस पे किया है वो कब किया है, वो एक अगस्त को किया है। कितना पे किया है, बारह हज़ार पे किया है, यानी अगस्त 2019 से लेकर के उसने जुलाई 2020 तक का इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर दिया है, बारह महीने का। इस तरीके से देखिए आप, अगस्त का एक हज़ार, सितंबर एक हज़ार, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये टोटल बारह महीने हो रहे हैं। आप इसको गिन लीजिए, ये बारह महीने का इसने बारह हज़ार रुपये इंश्योरेंस प्रीमियम दे दिया है, एक एक हज़ार रुपये एक एक महीने का बना, डिवाइड करने पर आया। तो अब ये क्या बारह हज़ार रुपये जो इसने इंश्योरेंस प्रीमियम दिया है वो रिकॉग्नाइज, उसको हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं? क्या इस बारह हज़ार रुपये को एक्सपेंस मान सकते हैं हम, जो अकाउंट हमारा क्लोज हो रहा है इकतीस मार्च को? नहीं मान सकते हैं, क्योंकि इस इंश्योरेंस का जो अकाउंटिंग पीरियड है वो आपके अकाउंटिंग पीरियड से आगे क्रॉस कर जा रहा है टोटल अमाउंट। तो आपको जो अकाउंटिंग पीरियड आप जो लेकर चल रहे हैं वो इकतीस मार्च 2020 तक, तो आप देखिए कि इकतीस मार्च 2020 तक वो इंश्योरेंस का कितना अमाउंट बनता है, उसे ही रिकॉग्नाइज आपको करना है। तो वो बनेगा सिर्फ आपका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, आठ महीने का, यानी अगस्त 2019 से लेकर के मार्च 2020 जो कि आपका अकाउंटिंग पीरियड क्लोज हो रहा है, आठ हज़ार रुपये ही आपको इंश्योरेंस प्रीमियम का एक्सपेंस मानना है उस साल में। ठीक है, बाकी का जो अमाउंट होगा वो एक, दो, तीन, चार, चार हज़ार रुपये, ये आपके इस साल के अकाउंटिंग पीरियड में एक्सपेंस नहीं माना जाएगा, ये अगले साल जब आप बनाएंगे तो वहाँ वो ये एक्सपेंस माना जाएगा। तो समझ लीजिए यहाँ बात कि पैसा तो आपने इसी साल में दिया है, एक 2019 में ही दिया है, लेकिन ये पूरे बारह हज़ार रुपये आपने इसको एक्सपेंस नहीं मानना है। जो इंश्योरेंस एक्सपेंस है वो आठ हज़ार रुपये है, इसको रिकग्नाइज किया जाएगा क्योंकि ये उसी अकाउंटिंग पीरियड का है, अगस्त 2019 से मार्च 2020 तक का। जबकि चार हज़ार रुपये का जो इंश्योरेंस बचा हुआ है वो अनरिकग्नाइज्ड है, क्योंकि जिस साल आप अकाउंट बना रहे हैं उस साल इस चार हज़ार से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। ये चार हज़ार रुपये अगले साल के अकाउंटिंग पीरियड के लिए है, यानी अप्रैल 2020 से जुलाई 2020 का जो अमाउंट है वो आपके इस अकाउंटिंग पीरियड से नहीं मैच कर रहा है। तो आप यहाँ समझ लीजिए आप कि देखिए ये मैच नहीं कर रहा है तो ये मैचिंग में नहीं आएगा, जबकि ऊपर वाला मैच कर रहा है आपके अकाउंटिंग पीरियड से, तो इसलिए मैचिंग हो जाएगा और रिकॉग्नाइज भी कर लेंगे हम इसलिए इसको। एक एग्जांपल और भी है, जैसे डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन क्या होता है, एक Assets को जब हम यूज़ करते हैं तो उसके लाइफ में धीरे-धीरे कमी आती है और एक वक्त ऐसा आता है कि वो मशीन या वो Assets ख़त्म हो जाएगी। तो जो Assets होती है वो धीरे-धीरे करके साल दर साल ख़त्म होती जाती है। इसका मतलब कि जो Assets की पूरी कॉस्ट है वो कई सालों में बंट जाती है। तो ये जो हर साल Assets की कॉस्ट कम होती जाएगी या जो गिरावट आती जाती है उसमें, उसे ही डेप्रिसिएशन कहते हैं। तो इसीलिए ये कॉन्सेप्ट भी जो है डेप्रिसिएशन का, वो Matching Principle की ही वजह से है। क्योंकि एसेट तो आप एक बार खरीद लेते हैं, मान लीजिए आपने 10 लाख की एक मशीन ले ली आज, लेकिन उसकी लाइफ 10 साल है, तो इस 10 लाख रुपए को 10 साल में बांट दीजिएगा और एक एक लाख रुपया हर साल ही आप एक्सपेंस के तौर पर दिखाएंगे, डेप्रिसिएशन के तौर पर दिखाएंगे। आप पूरे 10 लाख रुपए पहले साल ही नहीं दिखा देंगे आप एक्सपेंस, क्योंकि वो लाइफ उसकी 10 साल है तो उसका जो बेनिफिट आपको मिलेगा वो 10 साल तक मिलेगा। तो जब 10 साल तक बेनिफिट मिलेगा तो उसका एक्सपेंस एक ही साल क्यों दिखाया जाए, उसका एक्सपेंस भी 10 साल में बांट करके दिया जाए, दिखाया जाए, ताकि वो रेवेन्यू से मैच कर जाए। Thanks for watching. उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको शेयर कर दें। अपना बहुत ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।